असलाम अलेकम आज मैं बनाओंगी मज़ेदार बकरे का गोश्ट हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें चोटी प्याली आईल डाल लेंगे आईल अपने हसाब से डाल लेना कोई जैदा भी खाता है कोई कम भी खाता है एक चम्ची साबस ज लसन और प्याज को ब्रॉन कर लेंगे लसन और प्याज को मीडिया माच पर ब्रॉन कर लेना लसन और प्याज हमारे ब्रॉन हो चुके हैं दो ब्री कटे हुए टमाटर डालेंगे तीन सबस मिटें डालेंगे तीन मिटें डालेंगे टमाटर डालके तीन मिट तक पका लेना तो माटर हमारे अच्छी तरह मिकस हो जाएंगे एक चम्च अद्रका पीश्च डालेंगे इसे भी एक मिन तक पका लेंगे आदा चम्च नमक डाल लेंगे, आदा चम्च पिसी होई लाल मिर्च, आदी चम्च यहाल दिपोडर, आदा चम्च पिसा होई दन्या, साब मसालों को एक मेंट तक बून लेंगे, मसालों को मैंने अच्छी तरह बून लिया, थोड़ा सा पानी डाल लेंगे, माशाला मसाला हमारा त्यार हो चुका है, आदा किलो बकरे का गोश्ट डाल लिया मैंने, गोश्ट डाल के से पांच मेंट तक मीडियम आच पर बून लेंगे, इसे मैंने पांच मेंट तक मून लिया, माशाला आप देख सकते हैं, डो गलास पानी डाल लिया मैंने, इसे अच्छी तरह बून लेंगे, मिक्स कार लेंगे, इसे आदा गेंटे के लिए हल्की इसी आँच पर डगा देंगे, आदा गेंटा हो चुका है, माशाला आप दे सकते हैं, गोशत हमारा कितना ही अच्छा बना है, सबस दन्या डाल लेंगे, इसे अच्छी तरह मिक्स कार लेंगे, गरम साला डाल लेंगे, इसे भी अच्छी तरह मिक्स कार लेंगे, माशाला देखिए बकरे का गोशत हमारा बहुत ही इच्छा बना है, अब चुले को बंद कर देते हैं, इसे दूसरे बरतन में डाल लेंगे, माशाला आप देखिए बकरे का गोशत हमारा बहुत ही अच्छा बना है, हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें, अच्छा अखदा आफिज,